Hello friends, मैं हूं आपकी दोस्त एडुकेटर शानी और आप सभी को मेरे channel Shani's love for books में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्या पढ़ेंगे? देखो फ्रेंड्स, हम लोग जो चैप्टर को पढ़ रहे थे यानी पॉलिटी की जिस चैप्टर को हम लोगों ने पिछले कुछ दिनों से पढ़ रहे थे यानी salient feature of the Indian constitution, आज हम लोग लगभग उसकी एंडिंग पॉइंट पर आ चुके हैं। तो इसके लिए हम लोग आज इसको एट लास्ट हम लोग इसे खत्म कर देंगे इस चैप्टर को। तो मैं कोशिश करूंगी ताकि हम लोग जल्द से जल्द इस चैप्टर को खत्म कर पाए, ठीक है। क्योंकि फ्रेंड्स ये चैप्टर काफी दिनों से हम लोग पढ़ रहे हैं तो I think आप लोग बोर हो जाओगे पिछले कुछ दिनों से एक साथ इस चैप्टर को पढ़ना। तो इसके लिए मैं आज कोशिश करूंगी, मैं ट्राई करूंगी ताकि आज ही इस चैप्टर को मैं खत्म कर सकूं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं और बिल्कुल भी देरी नहीं करेंगे, सीधे हम लोग क्लास पर चलते हैं। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। हम लोग आज कौन सी पॉइंट को एट फर्स्ट देखेंगे? आज हम लोग जो पॉइंट को एट फर्स्ट देखेंगे वो है सिंगल सिटीजनशिप। आप लोग तो सब जानते ही हो फ्रेंड्स कि हमारे देश में सिर्फ और सिर्फ एक ही सिटीजनशिप चलता है, वो है इंडियन सिटीजनशिप। इसके अलावा और कोई भी सिटीजनशिप हम लोग हमारे देश पर नहीं है। लेकिन अगर हम लोग इसे यू एस ए के साथ कंपेयर करें तो हम लोग क्या देखते हैं, वहां पर दो तरह की सिटीजनशिप चलता है। एक जो वहाँ की जो नेशनल सिटीजनशिप है और उसके साथ साथ वहाँ के स्टेट में जो लोग जो लोग रहते हैं उन लोगों का भी वहां से अलग से स्टेट का सिटीजनशिप लेना पड़ता है। तो इसके लिए अगर हम लोग यू एस ए के साथ कंपेयर करें तो हम लोग देखते हैं यू एस ए में डुअल सिटीजनशिप है, लेकिन हमारे इंडिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही सिटीजनशिप है। I hope friends आप लोग यहाँ तक तो समझ चुके हो, बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं है। मैं सिंपल वे में आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ, आप लोग प्लीज थोड़ा सा पेशेंस लेके सुनते चलो, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। I hope friends आप लोग सब क्लियरली देख पा रहे हो। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर क्या लिखा है। चलिए देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पर। दो Indian constitution is federal and it has dual polity, center and state. It provides only a single citizenship, that is Indian citizenship. इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, हम लोग सब जानते ही हैं हमारे indian constitution में इंडिया को एज ए फेडरल रूप में दिखाया गया है और हमारे यहाँ पर डुअल पॉलिटी चलता है, यानी एक एक गवर्नमेंट है सेंटर की और एक गवर्नमेंट है स्टेट की। तो इसके लिए हम लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ पर इंडिया में डुअल पॉलिटी की डुअल पॉलिटी है, एक है सेंटर की गवर्नमेंट, एक है स्टेट की गवर्नमेंट। लेकिन हम लोग जब इसको सिटीजन के सिटीजनशिप के रूप में अगर हम लोग इसे देखें तो हम लोग क्या देखते हैं, हमारे इंडिया में सिर्फ और सिर्फ एक ही सिटीजनशिप चलता है, वो है इंडियन सिटीजनशिप। उसके बाद क्या है फ्रेंड्स, In countries like U S A, on the other hand, each person is not only a citizen of U S A but also a citizen of the particular state to which he belongs. मैंने पहले ही आप लोगों को बोला कि अगर हम लोग इसे यू एस ए के साथ कंपेयर करें तो हम लोग क्या देखते हैं, यू एस ए में डुअल सिटीजनशिप चलते हैं। जो फर्स्ट है वो है उस यू एस ए की यानी कंट्री यानी कंट्री की सिटीजनशिप और उसके साथ साथ वहाँ के लोग जिस स्टेट में रहते हैं यानी वहाँ के लोग जिस स्टेट में बिलोंग करते हैं उस स्टेट का अलग से सिटीजनशिप उन लोगों को लेना पड़ता है। तो इसके लिए ही यहाँ पर बोला है कि in countries like U S A, on the other hand, each person is not only a citizen of U S A but also a citizen of the particular state to which he belongs. उसके बाद क्या है, thus he enjoys dual set of right, one conferred by national government and another by state government. Obviously friends, इस तरीके से वो लोग दोनों गवर्नमेंट की जो राइट है उसको वो लोग एंजॉय करते हैं। एक एक होता है नेशनल गवर्नमेंट की जो जो राइट है उसे भी वो लोग एंजॉय करते हैं और उसके साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट की जो जो राइट होती है उसे भी वो लोग एंजॉय करते हैं। ठीक है, I hope friends आप लोग यहाँ तक तो समझ चुके हो। तो चलिए देखते हैं अब हमारे देश में किस तरह की सिटीजनशिप चलते हैं, इसके बारे में हम लोग और भी अच्छे तरीके से देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं हमारे इंडियन सिटीजनशिप के बारे में क्या क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, in India all citizens irrespective of the state in which they are born or reside enjoy same political and civil right of the citizenship all over the country. इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, हम लोग जो हम लोग जो भारतीय हैं, हम लोग जो भारतीय नागरिक हैं, चाहे हम लोग जहां पर भी रहे, इन इंडिया में हमारे देश की हर एक कोने में जो जो इंसान है वो लोग सब लोग same political and civil right को एंजॉय करेगा, यानी कोई भेदभाव नहीं, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं। एक बड़े आदमी यानी एक रिच पर्सन जितना सिविल और पॉलिटिकल राइट वो लोग एंजॉय करेगा, वही same civil and political right एक गरीब इंसान भी same political and civil right वो एंजॉय करेगा। यानी हमारे इंडिया पर हर एक नागरिक की हर एक राइट के ऊपर सेम अधिकार है, सेम राइट है, ठीक है। और हमारे इंडिया में जो जो नागरिक है हम लोग सब एक है, यहाँ पर कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, ऐसा ही लिखा हुआ है हमारे indian constitution में। उसके साथ साथ और क्या लिखा है, नो डिस्क्रिमिनेशन। देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पहले ही आप लोगों को बोल दिया कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी। No discrimination is made between them excepting in few cases like tribal areas.
यानी हम लोग जो हमारे कंट्री पर रहते हैं, हम लोगों के बीच में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, कोई भेदभाव नहीं होगी। ऐसा नहीं होगा कि वो लोग अमीर है तो इसके लिए वो लोग रिच है तो इसके लिए वो लोग कोई स्पेशल सुविधा पाएगा और जो लोग जो लोग गरीब है उन लोगों के लिए आ, उतना सुविधा नहीं होगी। नहीं, ऐसा नहीं है। कोई डिस्क्रिमिनेशन हमारे इंडिया की हर, हर एक नागरिक के बीच में नहीं होगी। हर एक नागरिक same same right same facilities को वो लोग एंजॉय करेगा। लेकिन कि कुछ कुछ केसेस में हम लोग देखते हैं कि हम लोग कुछ कुछ डिस्क्रिमिनेशन देख पाते हैं। जैसे कि हम लोग क्या देखते हैं, ट्राइबल एरिया के जो लोग होते हैं उन लोगों के लिए कुछ स्पेशल फैसिलिटी दिया गया है। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि हम हम लोग तो सब ऑब्वियसली जानते हैं कि वो लोग नेचुरली वो लोग बहुत ही पिछड़ा हुआ क्लासेस है, बहुत ही बैकवर्ड क्लासेस है, तो इसके लिए गवर्नमेंट चाहते हैं उन लोगों के जीवन में भी थोड़ा सा डेवलपमेंट आए, तो इसके लिए गवर्नमेंट उन लोगों के लिए स्पेशल कुछ फैसिलिटीज का स्पेशल कुछ फैसिलिटीज उन लोगों को देता है। ठीक है, अब क्या है फ्रेंड्स, इसके बाद क्या लिखा है यहाँ पर ध्यान दीजिए। Despite the constitutional provision for a single citizenship and uniform right for all people, India has been witnessing the communal riot, class conflict, caste war, linguistic clashes and ethnic dispute et cetera. इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, हमारे indian constitution में ऐसा लिखा हुआ था कि हर एक लोग समान होगी, हर एक सिटीजन समान होगी। इस सिटीजन के बीच में, यानी हम लोग जो भारतीय नागरिक हैं, हम लोगों के बीच में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी। लेकिन फिर भी हम लोग क्या देखते हैं, अक्सर हम लोग देखते हैं हमारे देश में कम्युनल रायट होती है, यानी कम्युनल यानी रिलीजन के ऊपर बेस करके रायट होती है, क्लासेस होती है, कास्ट वार होती है, यानी ऊंचा जात नीचा जात, इन इस सब के बीच में क्लासेस होती है, झड़प होती है। एक मैंने यानी मैं क्या बोलूं, धर्म के ऊपर बेस करके बहुत क्लासेस होती है, धर्म के ऊपर, कास्ट के ऊपर। लेकिन इस लेकिन इस तरह की इंडिया की ड्रीम जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे वो लोग नहीं चाहते थे। वो लोग क्या चाहते थे, वो लोग चाहते थे कि हमारे इंडिया पर पीस विराज करे, यानी हमारे इंडिया के ऊपर हर टाइम हर वक्त शांति विराज करे, हमारे इंडिया में हर एक लोग एक साथ मिलजुल के रहे, चाहे वो किसी भी रिलीजन के लोग हो, किसी भी कास्ट के लोग हो। लेकिन हम लोग ऐसा नहीं देखते हैं। हम लोग देखते हैं आ, काफी टाइम के बीच बीच में ऐसी झड़प होती रहती है। अक्सर हम लोग इस तरह की क्लासेस हम लोग देखते हैं। तो इससे हम लोग क्या कंक्लूजन निकालेंगे, तो इससे हम लोग एक कंक्लूजन निकालेंगे कि this means that they That the cherished goal of the constitution makers to build a united and integrated Indian nation has not been fully realized. इसका मतलब क्या है, जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जो जो थे वो लोगों की जो ड्रीम थी कि एक यूनाइटेड इंडिया होगी, एक यूनाइटेड इंटीग्रेटेड इंडिया होगी, उन लोगों की जो ड्रीम थी वो हम लोग अभी भी फुलफिल नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि हम लोग खुद ही नहीं समझते हैं कि हम लोग तो सब एक हैं, हम लोगों के बीच में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, हम लोग सब इंडियन है, चाहे वो हर एक धर्म के लोग हो। देखो फ्रेंड्स, रिलीजियन अलग हो सकती है, लेकिन फ्रेंड्स हम लोग तो अल्टीमेटली सब इंसान है ना। हम लोग तो चाहे हमारे रिलीजियन अलग हो सकती है, हमारे कास्ट अलग हो सकती है, लेकिन हम लोग सब इंसान है, हम लोग सब अब हम लोग सब इंडियन है और हमारे जो खून है, खून की जो कलर है वो सब एक ही है फ्रेंड्स। यहाँ पर कोई भी भेदभाव नहीं है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फिर भी एक दूसरे के साथ झड़प करते हैं, एक दूसरे के साथ क्लासेस करते हैं। यहाँ पर कास्ट वेयर होती है, एथनिक वेयर होती है, बहुत सारे वेयर होती है, हम लोग आपस में लड़ते हैं, लेकिन ऐसा ठीक नहीं है। क्यों? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जो मेकर थे उन लोगों की जो ड्रीम थी कि हमारे इंडिया एक यूनाइटेड, एक इंटीग्रेटेड इंडिया होगी, उसको फुलफिल करना जरूरी है, जिसके पहले हम लोगों को खुद को समझना पड़ेगा कि हम लोग सब एक हैं। यहाँ पर वन एंड ओनली हमारी एक ही पहचान है, वो है हम लोग सब इंडियन हैं। ठीक है, तो I hope friends आप लोग यहाँ तक समझ चुके हो। चलिए अब हम लोग दूसरे पॉइंट को देखते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग दूसरे पॉइंट को देखते हैं। अब हम लोग किस किस पॉइंट को देखेंगे? देखिए फ्रेंड्स अब हम लोग इंडिपेंडेंट बॉडी के बारे में जानेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर तो बहुत सारे जुडिशियल, एग्जीक्यूटिव इस तरह की बॉडी है, लेकिन उसके साथ साथ ऐसे बहुत सारे बॉडीज है जो इंडिपेंडेंट वे में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग थोड़ा थोड़ा करके उसके बारे में जान लेते हैं। देखिए एट फर्स्ट क्या है, यहाँ पर क्या लिखा है, Indian constitution establishes certain independent bodies. These are क्या है, फर्स्ट है इलेक्शन कमीशन। चलिए फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं कि इलेक्शन कमीशन क्या काम करता है और कौन सी कौन सी जगह पर इलेक्शन को कंडक्ट कराता है। तो चलिए हम लोग तो सब जानते ही हैं कि इलेक्शन कमीशन हमारे देश में इलेक्शन कराता है। तो कौन सी कौन सी डिपार्टमेंट की, यानी कहाँ कहाँ चीफ कहाँ कहाँ सेंट्रल इलेक्शन कमीशन किस किस जगह की वोटिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, अब हम लोग उसे थोड़ा देख लेते हैं। तो इलेक्शन कमीशन क्या काम करता है, to ensure free and fair election. कहाँ पर, पार्लियामेंट की इलेक्शन, स्टेट लेजिस्लेचर की इलेक्शन, प्रेसिडेंट की इलेक्शन एंड वाइस प्रेसिडेंट की ऑफिस की इलेक्शन, इस तरह की जो जो डिपार्टमेंट है, यानी इस तरह की जो जो जगह है वहां की इलेक्शन कंडक्ट कराता है कौन, Central election commission. और हम लोग क्या जानते हैं फ्रेंड्स, हमारे देश में जो पंचायत होती है, जो म्यूनिसिपैलिटी होती है, वहाँ की इलेक्शन कौन कंडक्ट कराता है, वो है स्टेट इलेक्शन कमीशन। ठीक है, चलिए अब हम लोग और एक इंडिपेंडेंट बॉडी को देख लेते हैं, वो है controller and auditor general of India. ठीक है, यानी कैग। ये क्या काम करता है? To audit the account of central and state government. He acts as the guardian of public purse. यानी कि फ्रेंड्स, हमारे देश में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की हर एक जो फंड होती है, यानी कौन सी कौन सी जगह पर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट कितनी एक्सपेंडिचर कर रहा है, उसकी पूरा का पूरा जो हिसाब है वो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल रखता है। यानी सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट की जो पूरा अकाउंट होती है, अकाउंट की जो हिसाब होती है, उसका नजर उस पर नजर रखते हैं कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। और सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट किस तरीके से ये जो फंड है, ये जो इतना जो पैसा है, इतनी जो अकाउंट में जो पैसा होता है, इसकी एक्सपेंडिचर और वो लोग कहाँ कहाँ कर रहा है, इसका भी नजरदारी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल करता है। तो इसके लिए ही इसको बोला जाता है कि he acts as the guardian of the public purse. यानी वो लोग, यानी controller and auditor general काम करता है एज ए गार्जियन की तरह ऑफ पब्लिक पर्स। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि हम लोग तो टैक्स देते हैं, आप लोग तो सब जानते हो कि हम लोग सब टैक्स देते हैं। अब उसी टैक्स से ही गवर्नमेंट सब कुछ काम करते हैं। तो इसके लिए कैग यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल देखता है कि हमारे आम आदमी की जो पैसा है वो गवर्नमेंट कहाँ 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 किस किस जगह पर आ, खर्च कर रहा है और ठीक ठाक गवर्नमेंट काम कर रहा है या नहीं, ये सब देखने के लिए इसकी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी कैग के ऊपर दिया गया है और ये लोग इंडिपेंडेंट वे में अपना काम खुद से करता है। उसके बाद क्या है, यू पी एस सी, आप लोग तो सब जानते ही हो, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ये एग्जाम कंडक्ट कराता है ऑल ओवर इंडिया में जो I A S I P S होती है उसके लिए। तो इसके लिए यहाँ पर क्या बोला है, U P S C conduct exam for recruitment to all India services and higher higher central services and to advise the president on disciplinary matter. तो आप लोग तो सब जानते ही हो, U P S C exam conduct कराता है हायर अथॉरिटीज के लिए, हायर सेंट्रल सर्विस के लिए, और उसके साथ साथ वो प्रेसिडेंट को भी एडवाइस करता है फॉर डिसिप्लिनरी मैटर। ठीक है, तो ये तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, फिर भी मैं आप लोगों को बोल रही हूँ, आप लोग थोड़ा पेशेंस लेके सुनिए। चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग हमारे कंट्री में जब जब इमरजेंसी लगता है तो क्यों हमारे कंट्री पर इमरजेंसी लगी है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखो फ्रेंड्स, हम लोग इसके बारे में बाद में जाके और भी डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल आप लोग जो हमारे कंट्री में जो इमरजेंसी प्रोविजन है उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देख लेते हैं हमारे देश में जो इमरजेंसी प्रोविजन है उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, Indian constitution contains elaborate emergency provision to enable the president to meet any extraordinary situation effectively. यानी कि फ्रेंड्स, हमारे देश में जब भी कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन होती है तो प्रेसिडेंट ही वहां पर हस्तक्षेप करती है इस तरह की सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए। ठीक है, यही इसका आसान भाषा है। इसके लिए मैं बहुत ही आसान भाषा में आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। तो देखो फ्रेंड्स, इसके पीछे कारण क्या है, क्यों प्रेसिडेंट इस समय हस्तक्षेप करता है। तो देखो, हमारे कंट्री की जो सॉवरेनिटी है, जो यूनिटी है, इसको रक्षा करना, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए कभी कभी जरूरत होती है इस तरह की इमरजेंसी को कायम करना, इस तरह की इमरजेंसी प्रोविजन को लेके आना। तो इसके लिए ही प्रेसिडेंट ये काम करते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर बोला है कि Indian constitution contains elaborate emergency provision. देखिए यहाँ पर लिखा है elaborate emergency provision to enable the president to meet an any any extraordinary situation effectively. The rationality behind is behind it is to safeguard the sovereignty, unity, integrity and security of the country. मैंने पहले ही बोला था कि क्यों इसकी जरूरत पड़ती है, हमारे देश की यूनिटी, सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी को रक्षा करना, इसके कारण ही प्रेसिडेंट कभी कभी इमरजेंसी लगाता है हमारे कंट्री पर। तो फिलहाल तो हम लोग हमारे फिलहाल हम लोग थ्री टाइप की इमरजेंसी के बारे में जानेंगे। एट फर्स्ट क्या है फ्रेंड्स, एट फर्स्ट है नेशनल इमरजेंसी, उसके बाद है स्टेट इमरजेंसी एंड then है फाइनेंशियल इमरजेंसी। नेशनल इमरजेंसी क्या होती है? National emergency on the ground of of the external aggression and armed rebellion. यानी कि फ्रेंड्स, अगर देश में कभी बाहर की कंट्री अटैक करे तो इस तरह की अगर कोई युद्ध, अगर कोई वेयर हो जाए और उसके साथ साथ अगर आर्म रिबेलियन इस तरह की कोई चीजें हो जाए तो उस समय नेशनल इमरजेंसी कायम करना पड़ता है। इसकी आर्टिकल कौन सी है? आर्टिकल है तीन सौ बावन। आप लोग इसके आर्टिकल के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। नेक्स्ट है स्टेट इमरजेंसी। स्टेट इमरजेंसी को हम लोग प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं। अब चलिए देख लेते हैं कि ये स्टेट इमरजेंसी क्यों लगाया जाता है। On the ground of failure of constitutional machinery in state, जिसकी आर्टिकल है आर्टिकल तीन सौ छप्पन और failure to comply to direction of the centre, इसकी आर्टिकल है आर्टिकल तीन सौ पैंसठ। देखिए क्यों होता है फ्रेंड्स, मैं आसान भाषा में बोलती हूँ। सपोज कीजिए कोई स्टेट अपनी स्टेट को चलाने में सक्षम नहीं रहा इस समय स्टेट इमरजेंसी लागू होती है। और अगर आप लोग देखोगे कि अगर कोई स्टेट सेंटर की बात ना सुने तो पहले सेंटर उसे वार्निंग देती है, लेकिन अगर उसके बाद भी वो लोग देखे कि स्टेट अपनी मर्जी की मालिक हो गए है, स्टेट अपनी खुद से अपने काम कर रहा है, किसी भी सेंट्रल की सेंटर की कोई भी ऑर्डर वो फॉलो नहीं कर रहा है, तो उस समय जाके ही स्टेट के ऊपर इमरजेंसी कायम किया जाता है। ठीक है, तो फर्स्ट जो इमरजेंसी है वो है article three fifty six and then अगर जो मैंने जो बोला कि failure to comply to direction of the centre, उसकी आर्टिकल होगी आर्टिकल थ्री सिक्सटी फाइव। ठीक है, एंड एट लास्ट होगी फाइनेंशियल इमरजेंसी। अगर किसी भी देश में फाइनेंशियल इमरजेंसी आ जाए तो वो बहुत ही डेंजरस सिचुएशन है फ्रेंड्स। तो आप लोग समझो, अगर किसी भी देश में देश की जो मनी रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो बहुत बड़ा हो जाता है, तब उस समय फाइनेंशियल इमरजेंसी आ जाता है। लेकिन thank God हमारे कंट्री पर कभी भी ऐसा कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं आती है। ठीक है, तो इसकी आर्टिकल कौन सी होगी? आर्टिकल होगी आर्टिकल थ्री सिक्सटी। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग बिल्कुल लास्ट पॉइंट पर आ चुके हैं। अब हम लोग लास्ट एक पॉइंट है उसे थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। लास्ट पॉइंट क्या है? वो है थ्री टायर गवर्नमेंट। हम लोग सब जानते हैं फ्रेंड्स, हमारे देश में थ्री टायर गवर्नमेंट है। एक तो है हम लोग सब जानते हैं सेंट्रल और स्टेट लेवल की जो गवर्नमेंट है, उसके साथ साथ पंचायत लेवल पर भी एक गवर्नमेंट है और म्यूनिसिपैलिटी लेवल पर भी एक गवर्नमेंट है। तो उसके बारे में चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या बोला है, originally Indian constitution like any other federal constitution provided for a dual polity and contain provision with regard to the and power of centre and state. तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहले ही आप लोगों को बोला था कि हमारे देश में जब ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था तब इस तरह की कोई गवर्नमेंट नहीं था, सिर्फ और सिर्फ डुअल गवर्नमेंट थी, वो थी सेंटर और स्टेट की गवर्नमेंट। उसके बाद क्या हुआ, later seventy third and seventy fourth constitutional amendment were added. अब सेवेंटी थर्ड में क्या है, seventy third amendment act of nineteen ninety two gave constitutional recognition to panchayat. ठीक है, तो पंचायत की अमेंडमेंट कौन सी है, seventy third amendment act of nineteen ninety two के द्वारा बाद में पंचायत की रिकॉग्निशन दिया गया और इसको बोला गया कि it gave constitutional recognition to panchayat. और इसकी पार्ट कौन सी है, पार्ट नाइन। उसके बाद सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट लेकर आ गया लेकर आया तो seventy fourth amendment act of nineteen ninety two में it gave constitutional recognition to the municipality. इसकी पार्ट कौन सी है, पार्ट नाइन ए। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने लगभग सारे पॉइंट को हम लोग आज कवर कर चुके हैं। हम लोग पिछले कुछ दिनों से सैलिएंट फीचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ रहे थे। I hope friends आप लोग एंजॉय किए हो इस पूरे सेशन को। तो आज मैं यहीं पर ही मेरे लेक्चर को खत्म करती हूँ फ्रेंड्स। मैंने सैलिएंट फीचर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन जितना हो सके आप लोगों को आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है। तो अगर आप लोग चाहो तो मेरी जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर इसकी पूरी जो चैप्टर है इसके बारे में भी पूरा डिस्कशन दिया गया है, और उसके साथ साथ इसके इसके पिछले वाले जो जो चैप्टर थे उसका भी प्लेलिस्ट बनाया हुआ है, आप लोग जाके वहां से देख सकते हो। तो फ्रेंड्स आज मैं यहीं पर ही मेरे लेक्चर को खत्म करती हूँ। फ्रेंड्स आप लोग बहुत अच्छे हो, खुश रहो, अच्छे से पढ़ाई करो, और उसके साथ साथ चाहो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है आप लोगों के लिए और भी अच्छा अच्छा लेक्चर, वीडियो लेक्चर मैं लेकर आ सकूं। इसके लिए मुझे तो मोटिवेशन की जरूरत होती है, तो अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगी। तो बाकी सब आप लोगों के हाथ में है। तो आज मैं चलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।